आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो हमारा अगला क्वेश्चन है ये कह रहा है कि the example of solid solution is, हमें बताना है कि solid solution का एग्जाम्पल कौन सा होगा। बेसिकली ये हमारा किससे आता है, बाइनरी सॉल्यूशन से आता है। ये हमारा किससे आता है, बाइनरी सॉल्यूशन से आता है। बाइनरी सॉल्यूशन आपके तीन तरीके से होता है। एक आपका क्या होता है यहाँ पे solid solution, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है solid solution. एक हमारा होता है लिक्विड सॉल्यूशन एंड एक हमारा क्या होता है गैसियस सॉल्यूशन, ठीक है, गैसियस सॉल्यूशन, ठीक है। अब हमसे बात की किसकी गई है, solid solution की। तो solid solution में बेसिकली क्या होता है, आपका सॉल्वेंट क्या होता है, सॉलिड। आपका जो सॉल्वेंट है वो आपका क्या होता है यहाँ पे सॉलिड, एंड जो आपका सॉल्यूट होता है वो आपका क्या हो सकता है, it can be solid, it can be liquid और इट कैन बी गैस, ठीक है, वो हमारे होते हैं solid solution, ठीक है। तो हम यहाँ solid solution की ही बात करेंगे, बाकी लिक्विड सॉल्यूशन में आपका सॉल्वेंट लिक्विड होता है और solute can be solid liquid gas. ऐसे ही गैसियस में आपका सॉल्वेंट गैस होता है and solute can be solid liquid gas. तो बेसिकली हमें क्या देखना है, solid solution, यानी कि आपका सॉल्वेंट उसमें क्या होगा, सॉलिड होगा। अब अगर अपने ऑप्शंस देखें तो कह रहा है ग्लूकोज इन वाटर, तो इसमें आपका फर्स्ट ऑप्शन में सॉल्वेंट क्या है आपका, जो आपका सॉल्वेंट है वो क्या है आपका वाटर है, यानी कि वो आपका क्या है लिक्विड है, तो यानी कि ये तो आपका solid solution नहीं होगा। अब सेकंड की बात करते हैं, तो सेकंड में हमें क्या गिवन है, सेकंड में हमें गिवन है कॉपर इन गोल्ड, यानी कि आपका यहाँ पे सॉल्वेंट क्या है, बेसिकली गोल्ड है। गोल्ड क्या है आपका सॉलिड है, तो यानी कि सॉल्वेंट आपका यहाँ सॉलिड है, तो यानी कि ये हमारा क्या होगा solid solution, option two. Third कह रहा है कैम्फर इन नाइट्रोजन, बाकी भी हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपका सॉल्वेंट क्या है नाइट्रोजन, सॉल्वेंट क्या है आपका बेसिकली नाइट्रोजन, जो आपका क्या है एक गैस, तो यानी कि ये गैसियस सॉल्यूशन होगा, तो ये भी नहीं है। अब आपका फोर्थ क्या कह रहा है, फोर्थ अगर आप देखो तो ये कह रहा है कि ऑक्सीजन इन नाइट्रोजन, ठीक है, ऑक्सीजन इन नाइट्रोजन, इन नाइट्रोजन, तो बेसिकली यहाँ पे आपका सॉल्वेंट क्या है, अगर मैं यहाँ पे सॉल्वेंट की बात करूँ तो वो आपका क्या है नाइट्रोजन, क्योंकि ऑक्सीजन डिजोल्व है इसमें, तो ये भी हमारी क्या है गैस, तो ये आपका गैसेस सॉल्यूशन होगा। तो हमसे पूछा था कि solid solution, तो उसके लिए आपको ये देखना था कि आपका सॉल्वेंट क्या होना चाहिए, सॉलिड होना चाहिए, तो यानी कि हमारा ऑप्शन टू यहाँ करेक्ट है, ठीक है। Okay guys, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।